हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है target classes with harish sir में। इस वीडियो में एनाटॉमी से रिलेटेड जो सीरीज चल रही थी उसी के आगे आज आपको मिलेंगे 152 से 106 तक के क्वेश्चंस के आंसर। तो शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है और आप लोग हेडफोन लगा लीजिए कि जितने भी वीडियोस के लिंक आपको प्रोवाइड किए गए सभी आप लोग पढ़ अवश्य लीजिएगा, क्योंकि आप दो तीन बार जब वीडियो को सुन लेंगे आपको आंसर उनके याद हो जाएंगे। जैसे ही आपको एग्जाम में अगर उस तरीका का क्वेश्चन आता है और ऑप्शन में उत्तर मिल जाता है तो आप लोग तुरंत टिक कर देंगे। तो राइट आंसर यहां से शुरू करते हैं। फुफ्फुस कैंसर का कारण है, तो ये हो जाएगा आपका रासायनिक कारक के साथ में रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। 53 नंबर का क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा रोग मनुष्य में वायरस द्वारा उत्पन्न होता है? तो कौन सा रोग होता है? तो ये होता है आपका चिकन पॉक्स के साथ में रिलेट करेगा। इसकी शॉर्टकट ट्रिक जो आपको पीडीएफ प्रोवाइड की गई थी उसको भी पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। निम्न में से क्या मनुष्यों में एक गैर संक्रामक रोग है? तो 54 गैर संक्रामक रोग कैंसर के साथ में रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट है, जब शरीर बैक्टीरिया का आक्रमण झेल रहा होता है तो निम्न में से किसके बढ़ जाने की संभावना होती है? तो ये जो संभावना होती है ल्यूकोसाइट्स के बढ़ जाने की होती है। क्वेश्चन नंबर 56 है, ब्लड शुगर के लिए उपयुक्त व्यायाम है। तो ब्लड शुगर के लिए टहलना उपयुक्त व्यायाम होगा, राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृष्ठशूल एक प्रकार का विकास है। तो ये जो होता है आपका होता है कटि क्षेत्र के साथ में रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूखा रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो विटामिन डी की कमी से होता है। ऑप्शन ध्यान रखिएगा, यहां पे कुछ लोग गलत कर सकते हैं कि यहां पे डी ऑप्शन दिया है टिक कर देंगे, ये गलत होगा। विटामिन ऑप्शन नंबर डी में विटामिन ए दिया हुआ है, होता है विटामिन डी से, तो बी ऑप्शन में दिया है, तो बी उत्तर इसका राइट होगा, क्योंकि इस तरीके से गलतियां हो सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। प्रत्यक्ष संचारण वाला रोग है। प्रत्यक्ष संचारण वाला रोग कौन सा है? तो ये है आपका सी ऑप्शन, टीबी के साथ में रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। प्लेग नामक बीमारी होती है, तो प्लेग नामक बीमारी किससे होती है? चूहे से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। किसके रोगी को डायलिसिस पर रखा जाता है? तो किसके रोगी को डायलिसिस पर रखा जाता है? तो ये वृक्क के साथ में रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेचक के टीके की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो चेचक का टीका जो खोजा गया था एडवर्ड जेनर के द्वारा खोजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। 63 एपिलेप्सी रोग का संबंध किससे है? तो तिरसठ नंबर मोस्ट इंपॉर्टेंट नाड़ी संस्थान से रिलेट करता है। क्वेश्चन नंबर है 60 रोग, घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? घेंघा रोग पूछ लिया जाए, ग्वाइटर पूछा जाए तो ये किससे रिलेट करेगा?
थायरॉक्सिन यहाँ पे दिया हुआ है, तो डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं 65 सभी रोग प्रतिकारक डैश से निर्मित यौगिक हैं। तो ये किससे निर्मित यौगिक हैं? पॉलीपेप्टाइड कड़ी के साथ में रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं 66 नंबर का क्वेश्चन है, हीमोफीलिया में क्या होता है? रक्त का थक्का नहीं जमता। C sorry B option right answer होगा। क्वेश्चन नंबर है 67 विटामिन बी सिक्स की कमी के क्या प्रभाव हैं? विटामिन बी सिक्स की कमी के प्रभाव एक्जिमा के कुछ प्रकार से रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संक्रामक रोगों में शामिल है, तो संक्रामक रोगों में रोगों से कौन रिलेट करेगा? ट्यूबरक्लोसिस के साथ में रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 69 टीकाकरण डैश के लिए एक मुख्य नियंत्रण उपाय है, तो 70 नंबर से पहले है उनहत्तर नंबर ए ऑप्शन होता है संक्रामक रोग। 70 नंबर है टीबी का एक उदाहरण है, तो ये है आपका विश्वव्यापी बीमारी। कुछ प्लेसेस पे आपको ये महामारी भी मिलता है, तो राइट आंसर ए उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 71 क्षय रोग में जीवाणु सामान्यतः डैश पर आक्रमण करते हैं। ये किस पर आक्रमण करते हैं? फेफड़ों पर आक्रमण करते हैं। नेक्स्ट, आयोडीन की कमी के कारण होता है, तो आयोडीन की कमी के कारण क्या होता है? घेंघा रोग होता है। ए ऑप्शन राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 73 प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो प्रोटीन की कमी से क्वाशियोरकोर होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसीजी का टीका निम्न में से किसके विरुद्ध प्रतिरक्षा उत्पन्न करने के लिए दिया जाता है? तपेदिक के साथ में यहां पर रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं 75 उत्सर्जन तंत्र से तात्पर्य है, तो ये दूषित पदार्थों को बाहर निकालना, बी उत्तर राइट हो जाएगा। यहां पे जितने भी क्वेश्चंस आपको दिए जा रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ही आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 76 कंठशूल का कारण क्या है? तो कंठशूल का कारण क्या होगा? हृदयी मांसपेशियों तक अपर्याप्त रक्त पहुंचना। क्वेश्चन नंबर है 77 किडनी के अपर लॉब्स जो ग्रंथ स्थित होती है उसे कहते हैं, उसको क्या बोलते हैं? एड्रिनल बोलते हैं। बी ऑप्शन राइट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्वचा से प्रतिदिन लगभग कितना पानी खर्च होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताइएगा। यहां पे आपका बी के साथ में रिलेट करेगा, 900 से 1000 एम एल यहां पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 79 एक कैलोरी में कितने जूल होते हैं? 79 मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, सी ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक कैलोरी में कितने किलो कैलोरी होते हैं? ये भी इंपॉर्टेंट है, एक किलो कैलोरी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 81, किस आहार को संपूर्ण आहार कह सकते हैं? तो ये किसको कह सकते हैं? मिल्क के साथ में रिलेट करेगा, बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। 82 नंबर का क्वेश्चन, वृद्धि काल में भोजन में किन पोषक तत्वों का अधिक समावेश होना चाहिए? तो इसमें होना चाहिए आपका प्रोटीन का समावेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है 83, पुरुष की अपेक्षा स्त्री के आहार में कैलोरी की मात्रा होनी चाहिए, तो ये कम होना चाहिए, ए ऑप्शन राइट आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संतुलित भोजन के लिए आवश्यक है कि? 84 बताइएगा। अभी तक आप लोगों ने जितनी तैयारी की है बस उसका ये सुपर फास्ट रिवीजन है। आप लोगों की तैयारी है बस दो से तीन बार, जिसको क्वेश्चंस गलत होते हैं दो से तीन बार वीडियो को देख लीजिएगा, अच्छे से देखिएगा, सुनिएगा, आपके आंसर सभी याद होते जाएंगे। 84 नंबर है, संतुलित भोजन के लिए आवश्यक है, तो इसके लिए आवश्यक है प्रोटीन भी, कार्बोहाइड्रेट भी, वसा भी, डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, निम्न में से कौन सा रोग कवक द्वारा उत्पन्न होता है? तो कौन सा रोग कवक के द्वारा उत्पन्न होता है? डी ऑप्शन दाद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु द्वारा कौन सा रोग फैलता है? तो वायु के द्वारा, ये आपका यहाँ पे डी के साथ में रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 87, घाव द्वारा कौन सा रोग फैलता है? तो घाव के द्वारा टिटनेस हो जाता है, सी ऑप्शन राइट आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पील पांव रोग किसके द्वारा उत्पन्न होता है? तो पील पांव रोग जो होता है क्यूलेक्स मच्छर से रिलेट करता है, डी ऑप्शन राइट आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ल्यूकेमिया किसकी बीमारी है? बताइएगा। जो ल्यूकेमिया है यह किससे रिलेट करता है? आपका आंसर किस ऑप्शन से रिलेट करेगा? रक्त से रिलेट करेगा। अपनी स्कोरिंग भी आप लोग कर दिया करिए, जब पहली बार में आपके क्वेश्चन गलत होते हैं कोई बात नहीं, दूसरी बार तीसरी बार में जब रिवीजन आप करें तो आपके टोटल क्वेश्चन सही होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 90, तो ये हिस्टीरिया के साथ में रिलेट करेगा, 90 नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संक्रामक रोग है, ये कौन सा होता है? यहाँ पे 91 मलेरिया के साथ में यहाँ पे रिलेट कर जाएगा, 91, एक मिनट, संक्रामक रोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 92, किस रोग का वाहक ग्रह मक्खी है? तो ये किस रोग का वाहक ग्रह मक्खी होगी? हैजा के साथ में रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 93, वायरस द्वारा होने वाले रोगों से संबंधित है, तो ये कौन सा होगा? इन्फ्लुएंजा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 94, शरीर की रोगों से संघर्ष करने की शक्ति को कहते हैं, क्या कहते हैं? रोग प्रतिरोधक क्षमता से रिलेट करता है। 95 नंबर क्वेश्चन पे मूव करते हैं, टिटनस में होने वाला मुख्य विकार है, तो टिटनस में होने वाला मुख्य विकार है शरीर का ऐंठ जाना। नेक्स्ट है मोस्ट इंपॉर्टेंट, वायु द्वारा फैलने वाला रोग है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पे ए के साथ में आंसर रिलेट करेगा चेचक। नेक्स्ट है, अच्छे स्वास्थ्य के लिए कैसा व्यायाम करना चाहिए? अच्छे स्वास्थ्य के लिए नियमित व्यायाम करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 98, अच्छे स्वास्थ्य की पहचान क्या होती है? तो ये दृढ़ मांसपेशियां। नेक्स्ट क्वेश्चन है 99, जाड़े के मौसम में स्नान करना चाहिए? बिल्कुल प्रतिदिन करना चाहिए। बी ऑप्शन कॉमन सेंस पर आधारित क्वेश्चन था, ये आप लोगों का गलत होने के चांसेस थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। 100, शरीर के रक्त को शुद्ध करता है, तो शरीर के रक्त को शुद्ध करता है किससे रिलेट करेगा? यहाँ पे ऑक्सीजन से रिलेट कर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, पैरों के तलवे के चपटे होने को क्या कहते हैं? प्रीवियस प्रैक्टिस सेट्स में ये सभी क्वेश्चंस आपको दिए जा चुके हैं, बताइएगा। फ्लैट फुट के साथ में रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 102, राउंड बैक विकृति को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको जाना जाता है आपका कायोफिसिस के साथ में रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिसमें कंधा झुक जाता है और रीढ़ की हड्डी एक तरफ मुड़ जाती है, तो ये आपका स्कोलियोसिस के साथ में रिलेट करता है। सी ऑप्शन राइट आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं 104, जिसमें पीठ अंदर की तरफ घुस जाती है और पेट बाहर की तरफ निकल आता है। 104 भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही आंसर ए के साथ में रिलेट करेगा, ध्यान रखिएगा। 105 भी इंपॉर्टेंट है। एक वयस्क मनुष्य को कितने मिलीग्राम क्लोराइड का सेवन भोजन में प्रत्येक दिन करना चाहिए? तो 2000 मिलीग्राम के साथ में आंसर रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, सल्फर हमारे शरीर में किस पोषक तत्व के एक भाग के रूप में होता है? तो ये आपका वसा के रूप में होता है। सी ऑप्शन राइट आंसर होता है। तो ये क्वेश्चन जितने भी आपको अभी तक प्रोवाइड किए गए हैं, सभी क्वेश्चंस का आप सभी लोग रिवीजन एक से दो बार अवश्य कर लीजिएगा। फास्ट वीडियो है, कम समय में सारे क्वेश्चंस तैयार किए जा रहे हैं, इसलिए आप लोग इन क्वेश्चंस को अवश्य रिपीट कर लीजिएगा। नए वीडियो में एनाटॉमी के नेक्स्ट क्वेश्चंस के साथ में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।